ये तिन खांदान एक खांदान कॉंग्रेस का है एक खांदान नेस्नल कंफरेस्ट का है एक खांदान पीडी पी का है ये तीनों खांदान जम्मु किश्मीर को दसकों दसक तक बरबादी देने के जिम्मेदार है जब बीजेपी को इन फैमिलीज में से किसी की मदद की जरूरत थी तब हम बरबादी के जिम्मेदार नहीं थे जब वाजपाई साथ को मिनिस्टर बनाना था और उनकी नजर मुझ पे पड़ी तब हमने कोई खराबी नहीं थी आज इलेक्शन के दोरान इनको खराबी नजर आई ही जाती है ये तिन खांदान एक खांदान कॉंग्रेस का है एक खांदान नेशनल कंफरेस्ट का है एक खांदान पीड़ी पी का है जम्मु किश्मीर में इन तीन खांदानों ने मिलकर आप लोगों के साथ जो किया है वो किसी पाप से कम नहीं है ये तीनों खांदान जम्मु किश्मीर को दसकों दसक तक बरबादी देने के जिम्मेदार है इन तीन खांदानों ने यहां करप्शन को बढ़ावा दिया इन तीन खांदारों ने यहां जमीन कब्जा करने वाले गिरोहों को बढ़ावा दिया छोटी छोटी सुविधाओं के लिए आप लोगों को तरसाया गया तरपाया गया सरकारी नोकरियों में सिरफ उनी लोगों को भरती किया गया जो यो इन तीन खांदानों के खास थे जब बीजेपी को इन फैमिलीज में से किसी की मदद की जरूरत थी तब हम बरबादी के जिम्मेदार नहीं पर अभी मुश्किल से 5-6 साल हो गए पीडीपी के साथ तो बीजेपी का जमू कश्मीर में रिष्टा था तब उनको पीडीपी में कोई खराबी नजर नहीं आई जब वाजपाई साथ को मिनिस्टर बनाना था और उनकी नजर मुझ पे पड़ी तब हमले कोई खराबी नहीं थी आज इलेक्शन के दोरान उनको खराबी नजर आहीं जाती है आप यकीन मानें कल को अगर बीजेपी के नंबर कम पड़े और पीडीपी ने उनको दुबारा मदद करने का फैसला किया उनको पीडीपी में कोई खराबी नजर नहीं आएगी ये वक्त की बात नाप ये सियासी तक्रीरें होती है और एलेक्शन के बाद इन चीज़ों को बुलाया जाता है